चुनावी सरगर्मियों के बीच एक ओर मोदी सरकार आतंकवाद के खिलाफ कठोर कार्रवाई की रट लगा रही है, जबकि दूसरी तरफ सरकार विरोधी पार्टियों के नेता सरकार और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर लगातार हमला कर रहे हैं। इसी कड़ी में गुजरात के पूर्व मुख्यमंत्री shankar singh vaghela ने गंभीर आरोप लगाते हुए कहा कि पुलवामा आतंकी हमला bjp की साजिश थी। एनसीपी नेता वाघेला ने कहा कि जैसे गोधरा कांड bjp की साजिश थी, उसी तरह पुलवामा आतंकी हमला भी bhajpa की साजिश थी। उन्होंने कहा कि bjp चुनाव जीतने के लिए आतंकवाद का सहारा लेती रही है। वाघेला ने कहा कि पुलवामा आतंकी हमले में आरडीएक्स ले जाने के लिए जिस गाड़ी का इस्तेमाल हुआ, उसका रजिस्ट्रेशन नंबर गुजरात का था। साथ ही उन्होंने पुलवामा हमले के बाद पाकिस्तान के बालाकोट में वायुसेना द्वारा किए गए एयर स्ट्राइक के दावे पर सवाल खड़ा करते हुए कहा कि बालाकोट एयर स्ट्राइक भी bjp की सोची-समझी साजिश थी। इस हमले में कोई भी नहीं मरा था। किसी अंतर्राष्ट्रीय एजेंसी ने यह साबित नहीं किया कि एयर स्ट्राइक में 200 लोग मारे गए। सरकार और सुरक्षा एजेंसियों पर सवालिया निशाना करते हुए वाघेला ने यहां तक कहा कि पुलवामा हमले को लेकर खुफिया सूत्रों से मिली जानकारी के बाद भी कोई कदम नहीं उठाया गया। सरकार से सवाल करते हुए वाघेला ने कहा कि अगर आपको पहले से पता था कि बालाकोट में आतंकी ठिकाने चल रहे तो आपने पहले क्यों नहीं कार्रवाई की? पुलवामा हमले का इंतजार क्यों किया? इतना ही नहीं, उन्होंने bjp गुजरात मॉडल की पोल खोलते हुए दावा किया कि bjp का गुजरात मॉडल झूठा है। उन्होंने कहा कि राज्य मुश्किलों से गुजर रहा है। खुद bjp नेता भी पार्टी से नाराज चल रहे हैं। उन्हें लग रहा है कि वे बंधुआ मजदूर हैं।